हम बात कर रहे हैं Patel engineering की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो हमको इसमें एक परसेंट तक के अपसाइड के साथ क्लोजिंग देखने के लिए मिली है। इससे पहले वीडियो में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था। हम देख सकते हैं स्टॉक ने गिरावट के बाद 60 के सपोर्ट से बाउंस बैक किया है, 64 तक के टारगेट दिखाए और गिरावट आई है तो अपने लो को ब्रेकडाउन नहीं किया है, इसके ऊपर ही हमको काम करता हुआ नज़र आ रहा है। हमको 64 इसका रेजिस्टेंस जोन है, इससे पहले भी इसी लेवल पर स्टॉक रिजेक्शन फेस कर चुका है और जब इसको ब्रेकआउट किया था इस लेवल पर हमको सपोर्ट लेता हुआ नज़र आ रहा था 64 का लेवल, इसका रेजिस्टेंस जोन है। तो यहाँ से रिजेक्शन देखने के लिए मिला। रिजेक्शन के बाद हम देख सकते हैं सिक्सटी वन फिफ्टी के लेवल पर स्टॉक ने सपोर्ट लिया है, सिक्सटी वन फिफ्टी के लेवल इसका अब इमीडिएट सपोर्ट का काम करने वाला है। यहाँ देखिए एक जंप आया था, गिरावट आई, अगेन जंप, हाई ब्रेकआउट। अभी यहाँ से गिरावट आई, अगेन एक जंप आके हमको ये हाई ब्रेकआउट देता हुआ नज़र आ सकता है। Patel engineering का खेल जो है हमको पलटता हुआ नज़र आ सकता है। इसका पैटर्न हमको हाई आर हाई बनता हुआ नज़र आ सकता है। बात करते हैं सपोर्ट लेवल की, तो ये जो लो है 6150 का लेवल इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगा और 60 का लेवल इसका तगड़ा और इम्पोर्टेंट सपोर्ट है। जब तक इसके ऊपर है हमको बड़ी गिरावट नज़र आना मुश्किल है। आने वाले दिन में हमको नज़र रखना है इस हाई पर जहाँ से स्टॉक ने रिजेक्शन लिया है 64 का लेवल, यहाँ तक का जंप हमको देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन अगर इसको ब्रेकआउट कर गया और ऊपर सस्टेन हो गया तो वैसे कंडीशन में फिर Patel engineering का खेल पूरी तरह पलटता हुआ हमको नज़र आ सकता है। इसका हमको सिग्नल कंफर्म हो सकता है कि Patel engineering का खेल पलट चुका है। 64 के ब्रेकआउट के बाद ऊपर कंसोलिडेट हो जाता है वैसी कंडीशन में। फिर हमको यहाँ से नेक्स्ट टारगेट देखने के लिए मिलेगा 70 और 72 तक के भी टारगेट Patel engineering में हमको शॉर्ट टर्म में ही देखने के लिए मिल सकते हैं।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
वीडियो जो है एजुकेशन पर्पज़ के लिए, कोई बाय और सेल की सलाह नहीं है।